जीत बाकी है, हार बाकी है, अभी तो जनाब ज़िंदगी का सार बाकी है, यही है एंजॉय दिल से।
Welcome back. जी हाँ दोस्तों, मैं आपका दोस्त और होस्ट देव राजपूत हमेशा की तरह अपनी लविंग वाइफ के साथ आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल पर एंजॉय दिल से।
एंजॉय दिल से।
दोस्तों आज मिल रहे हैं आपसे एक दिन बाद, क्योंकि इवेंट था दोस्तों और ब्लॉग बनाया दोस्तों आपके लिए कुछ खास।
जी।
अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने नियर एंड डियर को शेयर भी कीजिएगा दोस्तों, वो भी दिल से ही।
तो लाइक कीजिए और अपने नियर एंड डियर शेयर भी कीजिए, वो भी दिल से।
तो दोस्तों मैं तो हूँ तैयार और आप और आप तैयार हैं?
हाँ मैं भी तैयार हूँ, ये भी तैयार है।
तो दोस्तों चलते हैं आज एक नई मंजिल की तलाश में एक नई रेसिपी के लिए, वो भी दिल से।
एक नई मंजिल की तलाश में एंजॉय।
दिल से। इवेंट पे जाना है दोस्तों, मिसेस राजपूत ने बनाया पुलाव और ये खा कर दोस्तों हम निकलेंगे अपने इवेंट। तो गाइस दोपहर के बजे हैं अभी पौने तीन और दोस्तों मैं हो गया हूँ तैयार इवेंट पे जाने के लिए दोस्तों। तो जुड़े रहिएगा दोस्तों और इसी तरीके से प्यार को बनाए रखिएगा। एंजॉय दिल से। तो जनाब मैं घर से निकल चुका हूँ और पहुँच गया हूँ जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम के पास दोस्तों, क्योंकि आज का जो रास्ता इख्तियार किया गया दोस्तों वो बारापुल्ला फ्लाईओवर का था, क्योंकि आश्रम पे लगा है जाम। और दोस्तों यहाँ से निकलने के बाद मैं पहुँच गया हूँ दोस्तों सफदरजंग हॉस्पिटल के पास, दिल्ली का सबसे बड़ा हॉस्पिटल। और यहाँ से होते हुए दोस्तों मैंने जाना है गुड़गांव और धौला कुआँ से होते हुए दोस्तों मैं पहुँचा गुड़गांव, अपने इवेंट में एंटर कर चुका हूँ दोस्तों। ये जो शान और शौकत देख रहे हैं दोस्तों बुफे एरिया की, ये ऐसे ही नहीं आ जाती दोस्तों, इस पर कितने लोगों की मेहनत होती है दोस्तों, तब जाके दोस्तों ये शान और शौकत देखने को मिलती है दोस्तों। और ये कॉफ़ी का एरिया दोस्तों बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही लाजवाब दोस्तों, ये डेकोरेशन देख रहे हैं आप, सजावट देख रहे हैं, बहुत ही उम्दा दोस्तों। और आज की परफॉर्मेंस दोस्तों लखविंदर वडाली जी ने दी, बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस, सूफी सिंगर है दोस्तों। और ये आप भी लीजिए दोस्तों आनंद। और अब मैं घर की तरफ जा रहा हूं दोस्तों। आ अब लौट चले, आ अब लौट चले। तो चांद भी जा रहे हैं अपने घर पे और हम भी साहब जा रहे हैं घर पे, क्योंकि मिसेस राजपूत कर रही है दिल से वेट और बच्चे कर रहे हैं इंतज़ार। तो दोस्तों मैं नोएडा में पहुंच चुका हूं दोस्तों, कुछ ही देर में दोस्तों मैं अपने घर पर होऊंगा दोस्तों और आप लोगों के साथ।
गुड़िया को थी दिल कर रहा था कुछ मीठा खाने का, तो मेरे पास रखी थी कुछ गाजरें, कुछ मैंने चावलों में डाल दी पुलाव में, और तीन गाजर बची थी। और अभी गाजर हलवे की तरीके की नहीं है, मैं मोटी साइड से कद्दूकस कर रही हूँ। तीन गाजर पड़ी है, उसको कुछ मीठा बना के देते हैं। तो अभी खोया भी नहीं है, तो मैं सिर्फ गुड़िया के लिए और अमन के लिए बना रही हूँ। तो ये थोड़ी पानी ज़्यादा होता है इन गाजरों में। अभी हलवे वाली गाजर अभी आने में थोड़ा सा समय बाकी है, तो मैंने कढ़ाई में डाला थोड़ा सा देसी घी, एक चम्मच बड़ी चम्मच, और तीन गाजर हैं, एक चम्मच मतलब टीस्पून से थोड़ी बड़ी है ये।
और इसको मैंने मेल्ट होने के लिए छोड़ दिया है। और गाजर मैंने मोटी मोटी कसी हैं, क्योंकि पानी बहुत छोड़ेंगी तो लिक्विड हो जाएगा हलवा। हलवा नहीं कह सकते हैं। ये मैंने देसी घी इसीलिए डाला है ताकि इसमें ये फ्राई हो सके अच्छे से और ये बच्चों को बहुत गर्माहट देगी सर्दियों के मौसम में। गाजर हमेशा रहती हैं। बच्चे कुछ मीठा मांगे तो हम झटपट बना सकते हैं। ये जितना आप कम लेते हो गाजर, तीन या चार गाजर में बनाएँ तो जल्दी बन जाती है। तो बच्चों का भी शौक़ पूरा हो जाता है और हमें जल्दी से बना भी सकते हैं हम लोग। तो अब देसी घी में जब भी इस तरह से बनाएँगे तो बच्चों को फ़ायदा करेगा और गर्म भी रहेगा। गर्म मतलब उसकी तासीर गर्म होगी। और ये आप दूध के साथ बच्चों को देते हैं अगर गर्म दूध के साथ रात के समय तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है बच्चों को ज़ुकाम वगैरह से बचने का, क्योंकि गाजर खुद भी गर्म होती है और स्वाद तो है ही है। अब मैंने इसमें मेरे पास सिर्फ़ किशमिश है। अब गाजर मेरी लगभग लगभग पूरी भुन चुकी हैं और अब मैं इसमें डालूँगी दूध। तो मैं इसमें आधा कप या एक कप जितना दूध डाल दूँगी क्योंकि और चीनी भी डाली है। क्योंकि मेरे पास खोया नहीं था तो मैं दूध में ही उसको चलाती रहूँगी। देखिए कितना लिक्विड हो गया ये। क्योंकि गाजर उसमें खुद में भी पानी था और ये देखिए, और ये बहुत फ़ायदा करेगा। एक तरह से ये कह सकते हैं आप इसको गाजर का सीरा, क्योंकि इसमें देसी घी जाता है। देसी घी जिसमें भी जाता है वो कहलाता है सीरा। जब हम थोड़ा सा उसको लिक्विड बनाते हैं और दूध के साथ, क्योंकि अभी रात के समय खोया मेरे पास है नहीं, और मैंने कुछ इस तरीके से बना के खिलाया बेटी को। और अभी वो जो भी मांगती है तो देना पड़ता है बच्चों को। ये बन गया मेरा गाजर का सीरा। और अभी राजपूत, मिस्टर राजपूत जी गए हुए तो पीछे से हम कर रहे हैं एंजॉय Dil Se. तो अभी बन रहा है आलू मेथी थोड़ा सा हम तीनों के लिए, क्योंकि मिस्टर राजपूत हैं नहीं, काम पर गए हैं इवेंट पे। और ये है आलू मेथी और पराठा तो आप लोग भी खा लीजिए। और मेरा फ़ोन थोड़ा क्लियर नहीं है तो जैसे भी पॉसिबल हुआ मैंने आप लोगों के लिए बनाया।
नीले नीले अंबर पर चाँद जब छा जाए, ऐसा कोई साथी हो, ऐसा कोई प्रेमी हो, बात दिल की समझ जाए।
समझ जाए तो
तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोग भी एंजॉय कीजिए अपने अपने नियर एंड डियर के साथ दोस्तों, अपनी फैमिली में, अपने दोस्तों के साथ, और वो भी दिल से।
Dil Se.
और भगवान से प्रार्थना करता हूं दोस्तों कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे दोस्तों, अपने घरों में होंगे दोस्तों, और एंजॉय कर रहे होंगे अपनी अपनी फैमिली के साथ, वो भी दिल से।
और एंजॉय करेंगे वो भी दिल से।
तो दोस्तों आज के ब्लॉग में देखा आपने काम और काम के साथ दोस्तों हमने किया एंजॉय। और दोस्तों मेरे पीछे से मिसेस राजपूत ने बच्चों के लिए दोस्तों किया धमाल।
कुछ खाना बनाया।
और हाँ
गाजर का हलवा दोस्तों, गाजर का हलवा। और वो अपने कैमरे से कैप्चर किया हो सकता है उसमें दोस्तों कैमरे के लेवल थोड़ा ठीक नहीं है तो उसके लिए सॉरी दोस्तों।
और थोड़ी हाँ क्लियर नहीं हो तो
और एक बात और मैं आपसे कहना चाहूँगा दोस्तों कि योग योग के साथ सहयोग करें दोस्तों, एक दूसरे के साथ दोस्तों जुड़ के रहे, मिल के रहे दोस्तों, और अपना प्यार इसी तरीके से Enjoy Dil Dil Se के साथ दोस्तों बनाए रखिएगा।
बनाए रखिए।
अगर दोस्तों आपको लगता है कि कोई कमी है मेरे ब्लॉग में तो ज़रूर बताइए कमेंट करके, और
और ये भी बताइए कि आप क्या देखना चाहते हैं और हम, हमें किस तरीके से पसंद करते हैं।
कोशिश करेंगे दोस्तों अपना हंड्रेड परसेंट देने की।
हमारी कुकिंग पसंद है या हँसी मज़ाक पसंद है, इंडोर पसंद है या आउटडोर पसंद है, जो भी आपको पसंद है वो बताइए।
बिल्कुल बिल्कुल। और आपसे एक इल्तिजा है मेरी दोस्तों, वो इल्तिजा ये है कि दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिए।
कोशिश तो करेंगे।
अगर देखना है दोस्तों तो वीडियो को पूरा देखिए एंड तक दोस्तों, क्योंकि मैं बनाता हूँ आपके लिए दिल से, क्योंकि आप है मेरी फैमिली का हिस्सा दोस्तों, आप भी मुझे मानते हैं अपनी फैमिली का हिस्सा, तो प्लीज़ वॉच फुल वीडियो दोस्तों।
पूरा देखिए। जी। और वीडियो बनाने का हमारा मकसद यही है कि हम लोग जो भी घर में अपना एंजॉय करने के जो हमारे मोमेंट होते हैं वो आपको शेयर करना चाहते हैं।
बिल्कुल आप लोगों को शेयर कर सकें।
क्योंकि मेरे किसी फ्रेंड ने पूछा था कि आपके व्लॉग में क्या होता है, तो हमने यही कहा कि हमारे व्लॉग में होता है एंजॉयमेंट, जो हमारे पूरे दिन के डेली रूटीन में होता है वो हम आपको दिखाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
उसमें हम अपने दुख तकलीफ़ों को हटाकर जो हमने अपना एंजॉय किया टाइम वो आपके साथ शेयर करते हैं ताकि आपको अच्छा लगे और आप भी एंजॉय करो, मिलता जुलता कुछ उसी तरीके से दिल से।
तो तो दोस्तों आप आपसे हम लोग लेंगे इजाज़त एक नई मंजिल की तलाश में और एक नई रेसिपी की एक नई रेसिपी की तलाश में, और मिलेंगे आपसे दोस्तों अगले ब्लॉग में।
और एक नई रेसिपी के लिए उसकी भी तलाश में सेहत के लिए।
तब तक के लिए दोस्तों शब खैर, शुभ रात्रि, वो भी दिल से, गुड नाइट।
और गुड नाइट। जी।